भारतेंदू नाट्य अकादमी प्रसुत करते हैं रंग समागम मिलिए कला जगत की प्रख्यात्वी भूतियों से और जानिए उनकी कहानी उनहीं की जुबानी नमस्कार भारतेंदू नाट्य अकादमी दोरा आयोजित रंग समागम 2020 में आप सभी का हार्दिक स्वागत है जीवन बिल्कुल इस्थिर बना हुआ है ऐसे दोर में भारतेंदू नाट्य अकादमी एक नवीन पहल के साथ आपके बीच में हाजिर है पहल का नाम है रंग समागम 2020 इस पहल में भारतेंदुनाटे एकेडमी आपको ऐसे लोकों से उनकी जीवनी से परचित कराने आई है जिनोंने अपने अभिने कला के माध्यम से एक विशेश मुकाम हासिल किया है आज हमारे बीच में एक ऐसे ही उंदा अभिनेता है उत्तरप्रदेश के जौनपूर जनपत से ताल्यूक रखने वाले जिनोंने मुंबई तक की एक बेहद रोचक यात्रा तैकी सारे हिंदुस्तानियों के दिल में जगह बनाई छेसों से ज्यादा फिल्मों में अभिने किया एक ऐसे अभिनेता जिनने सधी की महा नायक अमिताब बच्चन साहब ने सुपरस्टार के खिताब से नवाजा एक ऐसे अभिनेता जिनोंने भारत की सारी प्रमुख भाशाओं में अभिने करके एक विशेश रिकॉर्ड बनाया है एक ऐसे अभिनीता जिन्यों ने सिने जगत से संसत तक की आत्रते की जी हां हम बात कर रहे हैं हमारे देश के बॉली उट के सूपरिस्टार रवी किशन सहापी रवी किशन जी आज हमारे बीच में हैं स्वागयते सर आपका भारते इंदुनाट्य अकेडमी के इसकारिक्रम रंग समागम मैं भारते इंडू नाट्य अक्याडेमी के इस रंग समादम के द्वारा इसके माध्यम से आप सभी कलाकारों को हर विधा के कलाकारों को प्रणाम करता हूँ नमन बंदन करता हूँ महादेव की कृपा है बहुत चिंता से देश गुजर रहा है लेकिन चुकि मैं अब मानवता की सेवा में उत्रा हूँ तो मुझे बाहर भी आना पड़ा रेल्वे स्टेशन भी जाना पड़ा अनाज वित्रन भी करना पड़ा और बहुत सारी सेवाओं में चुकि अपनी सुरक्षा को भी मैंने गौर नहीं किया चुकि ये रिस्क है बहुत गुरखपुर में इस वक जहां आप बैठें ये मेरा कारेयल है और आवास है तो यहां पर भी अब काफी मात्रा में लोग पॉजिटिव केसिस बढ़ रहे है रिस्क काफी है हमको मुख्यमंत्री जी का भी आदेश निर्देश आया प्रधान मंत्री जी का भी आया कि आप जहां है वहीं रहे है आवास से भी ना निकलें छेत रहे है लोग आ रहे है जा रहे है भीडा रही जा रही है समहाल के सबको सोशल डिस्टिंसिंग का पालन करते वे फेस पे मास्क कवर गंचा लगाना हाथ धोना इस सब बताते वे कारे भी कर रहा हूं क्योंकि यह जीवन है इसको चलना है सुरक्षा से आपको आगे सरुत्र प्रदेश का एक छोटा सा जनपत जौनपूर वहां एक छोटा सा बच्चा और उस बच्चे की आखों में पलते हुए बड़े सपने पहली बार रंगमन से आपका सामना वहां हुआ मेरे मेरे जहन में जहां तक ऐसा लगता है चुकि देश के मैं सारे बड़े डिरेक्टरों के साथ भाग शाली राकाम करिया कलाकार पैदा होता है तो विधी विधान भाग इश्वर उसके जीवन में लिखते ताकि तुम बनोगे हुआ हमको पता ही नहीं था हम लोग चुकि मैं पुजारी का बेटा और ये कभी सोचा नहीं था कि मैं कलाकार बनूगा एक माहौल था रामडीला का माहौल चलता था जो एक कमजोर तरीके से जो होता है विगार कोई अभाव में बनता है वहां पे गाउं देहाद में तो वहां पर एक दिन नहीं थे एक किरदार नहीं कि एक जो गाओं में होता है कि इमामी बाम आता था लाली पाउडर सफेद एकदम चहरा कर ते उसमें करकर कि वो भी समझ में नहीं कर रहे थे क्यों कर रहे थे मालूम तो कुछ होता नहीं फिर संगीत बजें तो पैर थी रखने लगें फिर नाशने लगें फिर अमिताब बातों से अच्छा लग रहा है क्यों ये नाशते हैं तो अच्छा लगता है और क्यों मैं वैसे नाचने लगा फिर कपड़े अलग पहनने लगा जैसे मिलता था उसको पैंड मिलती थी तो उसको मोड देता था को जजीब जीब हरकते करता था तो पिता जी को बड़ा भी लगा उन्होंने बहुत मारा भी हमको कि नचनिया वन बे हम लोग किया वो इसको चुकि अब ये बात होगी काफी साल पुरानी जे जे उस वक्त सिनमा इंडस्ट्री को बहुत अच्छूता माना जाता था और कलाकार मतलब और उभी एक ब्रामान की घर में एक उजारी का इश्वर ने कुछ और अचना रची है महादेव न हमारी और हमको देश में विश्व में पूरा लोग जानने लगेंगे और हमारी कलाकी चर्चा होगी और हमें अंगिनत अवार्ड्स मिलेंगे और मैं देश के सारे बड़े डिरिक्टर हमारे साथ काम करने के लिए चाह र रुपाय क्यों 100% गारेंटी हो गई कि रवी आएंगे तो रवी आपको आनंद जरूर देंगे सर आपको जो पहला ब्रेक मिला मुंबई में उसमें किसने निर्डायक भूमिकानी भाई मैं जे लगता है सब डेस्टिनी है डेस्टाइन है इश्वर्स पहले से रोड मैप तयार करता है और फिर आपको आपका खाली कार ये बनता है कि आप उस पर कैसे चलते हैं आत्म विश्वास के साथ और कैसे अपने फिर पढ़ने लगे जानने लेकि लंबी आतरा फिर मुंबई में एक मित्र ने मदद की रोहिश हैटी जो बड़े डिरेक्टर उनके भाई रिदेश हैटी उन्होंने एक पितांबर फिल्म दिलवाई छोटी फिल्म थी फिल्म मों पिड़ गई हीरो थे हम उसमें तुरंद फिर मैं स्ट्रगल करने लगा एक फोटो थी हमारी बहुत कमजोर सी फोटो वही लेके दिन रात भटकने लगा मुंबई में और फिल्म और मिली एक काजोल के साथ उधार की जिंदगी उन्नीस सो बैयानवे में एक क्यानवे में पितांबर मिली बैयानवे में उधार की जिंदगी मिली फिर वो फिल्म अच्छी थी लेकिन कुछ हुआ नहीं फिर भागने लगे फिर अक्षे कुमार के साथ फिल्म की अक्षे हमारे साथ नैनै वो भी उसी दोर आये थे जखमी दिलिक फिल्म किये, फिर मिथुन के साथ किये फिर 94 में मिली श्री देवी शारुखान के साथ आर्मी फिल्म सर नसीर साहब से आपके बड़े अच्छे तालुक है मैं आपका एक इंटर्व्यू पढ़ रहा था लेकिन काम मिलने लगा, सीखने लगा, पढ़ने लगा, सिनमा देखने लगा, किताबे पढ़ने लगा, बाइग्राफिस पढ़ने लगा नाटक और रंगमंच के सब बड़े बड़े प्लेज देखने जाता था सारे रंगमंच के कलाकारों को पढ़ता था लोग मुंबई में पहले बंबई हुआ करता था, मित्र बने हमारे, प्रिथवी थीटर जादा जाता था, जादा कलाकार मुझे रंगमंज के बड़े भाते थे, मनुझ बाचपई हुमारे दोस्त हो गए थे, संजे मिशरा मनुझ बाचपई, ये सब मेरे इरफान खान जब जिवीत थे, ये सारे हमारे मित्र बनने लगे उस जमाने में, हम लोग सब एक गुरूप हुआ करता था, और एक मन के लोग थे, एक मन के विचार थे, एक मन की एक्टिंग थी, हम लोग रियलिस्टिक एक्टिंग में बिलीव करते थे, नसीर उद्दिन शाह को हम लोग हतावे पढ़ते थे, हमको बोलते थे, फिर ये लोग जो नाटक बोलते थे, नाटक देखो, तो हम हमेशा रोज प्रिथवी जाते थे, मैं रोज एक नाटक देखता थे, प्रिथवी का कोई फेस्टिवल में छोड़ता नहीं था, और वो नाटक देखना, नाटक समझना, इस तरह के मित्रों जो रियलिस्टिक आक्टिंग करते हैं जब इन लोगों के साथ दोस्ती हुई तो सिनमा को देखने का नजरिया बदल गया। मुझे डाक फिल्में भी पसंद थी, आर्ट फिल्में, फिर शाम बैनिगल जी की फिल्में में ज़्यादा देखता था। तो ये सब फिल्में रही हैं सत्यजी तरह की किताबे बायोग्राफीस पढ़ी हमने, बहुत सारे आक्टरों की बायोग्राफीस पढ़ी हुए उनके जीवन की कहानी मित्रुण चकरवर्ती अच्छे दोस्त हो गए, वो भी बड़े उम्दा कलाकार, मुझे लगता है मेरे द हम सीचते गए, सीचते गए और निखड़ते गए। सर वो कौन सी ऐसे फिल्म थी जिसने आपको हिंदी सिनेमा में लोखप्रिय बनाया, जिसके बाद आपकी रहा आसान होने लगी, बड़े बड़े डिरेक्टर्स आपको अप्रोच करने लगे, उसके बारे में अगर आप कुछ बता सके हमें. बिहार के, गिर्डी के, उन्होंने एक फिल्म आफर की, कि एक फिल्म है, संया हमार, ये कर लीजिये, तो हम पता कि ये वो टाइम भोचपुरी सिनमा वगरा, बंद हो चुका था, इंडस्ट्री बंद हो चुकी थी, कोई फिल्में देखता नहीं था, नदिया के बार हमारे लाज सूपरस्टार कुनाल सिंग जी थे, सुजित कुमार जी थे, लोग के बाद कुनाल जी थे, और इंडस्ट्री बारा साल से बंद थी, और कोई देखता नहीं था, तो हम बोले, तो मेरी माँ ने कहा कि, हमने गाउं में फोन किया, माँ को बोला, एक आफर है तो माँ ने का, क्यों ना ही चला, आपने गाउं खातिर कहला, मतलब गाउं देख लेगा, जी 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 और हमने फिल्म की, 75,000 रुपे मिले थे, उसमें हमने 25,000 रुपे आक्शन में खर्च करवा दिया, क्योंकि मैं हिंदी से इतना ट्रेंड हो चुका था, फाइट सीख लि लिया था, जुहू बीच पे जाके हम लोग ट्रेनिंग लेते थे, और वो फिल्म की, वो फिल्म ब्लॉक बस्टर हुए, और एक भोचपुरी इंडस्टी, एक एडिक्शन लगा, फिर एक दूसरी फिल्म आई, संग्या से बाद सोला सिंगार, गोरखपुर में शूटिंग किये उसकी, दो हजार चार में, यहां गोरखपुर आये थे हम, फिर देवरिया में एक पिचर किये, फिर कन्यादान फिल्म की, कन्यादान में पहली बार मनुस्तिवारी जी को ब्रेक दिये, वो बनारस में मिले थे हम शूटिंग कर रहे थे, तो एक गाना उनको दिये थे वो अलबम में गाना गाते थे, वो शुरुआ थी और फिर कन्यादान हिट हुई, फिर पंडिक जी बताईना बिया कब होई आई फिल्म हमारी, और पंडिक जी बताईना बिया कब होई से एक सूपर स्टार का तमका हमको लगा सर, आपने एक फिल्म की थी, मनोज वाचपेई जी के साथ, 1971, उस फिल्म के बारे में ऐसा कहा जाता है कि सिर्फ आपको छोड़के लगभख सभी कलाकार NSDN थे, उस फिल्म का अनुभख ऐसा रहा से? 1971, इसमें सारे National School of Drama के सारे स्टूडेंट से करीबं देड़ सो कलाकार थे, रंगमंच के सिर्फ, वो एक मात्र फिल्म थी जिसमें मुझे लगता हमको छोड़के, प्रोफेशनल रंगमंच के सारे कलाकार थे, और सारे कुमुद मिश्रा थे, मानाव कॉल थे इसमें, दीपक भी National School of Uttrakhand के लड़के हैं, National School of Drama से पास आउट थे, National School of Drama के बहुत सारे बैच के लड़के थे, और वो फिल्म ने भी फिर सम्मान दिया, फिर हम पीछे मुड़के नहीं देखे, बहुत बड़ा दौर आया, फिर करीबें साड़े चार सो भुछपुरी फिल्म कर लिया, ब फिर भी हम मुडबा, तो वहां से फिर मनी रत्नम सर बुला हैं को, रावन पिच्छर दिये, फिर शाम बेनिकल जिनका मैं फैन रहा, उनकी फिल्म मिली हम को, उन्होंने दो फिल्म दी, वल्कम टू सज्जनपूर वल्डे नभबा, और फिर आज मैं आपके साथ बैठा हू भारते इंडू के सारे कलाकारों को, और भारते इंडू कभी गितिहास, नवाज उदीन, राचपाल यादो, और कौन हैं? काफी लोग हैं सर, अतुल शिवास्तो जी वहां से हैं, बारते इंडू को, पूरे टीचर्स को, सारे छातरों को, सारे स्टूजन्स को, जो अपने आपको एक भविश्य आप लोग खोज रहे हो और अभी जैसे कि आपको पता है कि हमारे मुख्य मंत्री योगी अदितिनात महराज जी ने आज भी एनाउंस किया कि अब सारा सिनिमा का प्रोसेस का एक लैब बनेगा एवरी स्ट्रक्चर बनेगा लखनव में हमने प्रधान मंत्री जी से को लेटर लिखा था कि नैशनल स्कूल अव ड्रामा का हमको एक एफिलेशन का एक ब्रांच यहां देओ तो मैं चाहूंगा भारतेंडू भी गोरकपूर में आए तो गोरकपूर को कहा जाता है कि इस्तन यूपी की काहब है यह बहुत बड़ा सेंटर है तो यहां पहराढ़ तो सारे कलाकारों को यही बोलूँगा कि उत्तर प्रदेश में बहुत बड़ा भविश्य है जैसे आप लोग जान रहे हो कि इतनी शूटिंग्स यहां हो रहीं इतने लोग आ रहे है इतने कलाका हर भाशा की लोग शूटिंग हो रही तेलगू फिल्म भी हो रही है उत्तर प्रदेश में तमील भी हो रही है भोचपूरी यहीं पर shooting होती है आज कर और कहीं नहीं होती हिंदी की बड़ी-बड़ी film अब उत्तर प्रदेश की मिट्वे हो रही है सारी कहानिया वेब-series जैसे मेरी रंगबाज वेब सीरीज आप लोगों ने देखी, वो भी उत्तर प्रदेश के जमीन पर की कहानी है, बहुत सारी फिल्में, वेब सीरीज, टीवी सीरियल्स, भाषा हमारी आउधी, भुछपुरी भाषाओं का स्तमाल अब सनमा में हो रहा है, तो आप सारे कलाकार से पैसे कमा भी सकते हैं, लोगों को इंटरेन भी कर सकते हैं, परिवार भी चला सकते हैं, और अपने मन का काम करके आप जीवित भी रह सकते हैं, जब आपने मन का काम करते हैं, मन का काम होता है तो आप जिन्दा रहते हैं, नहीं तो आपकी जीवित मृत्ति होती हैं, जब उमीद रंगमंच के दोरान frustration बहुत आता है जो basic problem यह होता है लेकिन उससे हारना नहीं देखिए वो आपके training का period है that is what उसको कहते हैं कि आप वो learning process उसमें आप पैसे ढूनेंगे initially पैसे तो मिलते हैं किसी को, हमको भी 15 साल पैसे नहीं मिले थे हम भी बिगर पैसे के काम किये थे तो जब पैसे के पीशे जो भागता है तो उसको पैसा कभी नहीं मिलता फिर कला उसके बास से चली जाती क्योंकि मा सुरसती, मा भगवती का बास होता है शरीर में वो आदमी के अंदर जहां भी लालच या किसी महत्वकांची होता है और उसमें टीजन आउट तो फिर वहां पे मुझे लगता उसके कला भी कमजोर हो जाती है और ज़्यादा फस्टेशन हो जाता है और बहुत तो समहनना है आपको बहुत ध्यान देना है नशा पानी से बचना है वो कुछ कुछ गलत गलत बाते भी लोग कहते है कि गांजा पीलो तो कलाकार लीन हो जाता है अच्छा परफार्म यह सब जूटी बाते बकवास बाते है यह सब बेकूफी है इससे कोई फोकस नहीं होता फोकस होता आपका मेडिटेशन से पूजा पार्ट से अपने स्वयम से बात करने से आक्टिंग के लिए आपको किसी दूसरे सहारे की जरूत नहीं आक्टिंग स्वयम में अगर आप बहुत पढ़ लेंगे पढ़ाई की बहुत जरूत है कोशिश करना ची जादा किताबे पढ़ना ची कोशिश करना ची कि सारे अपने सीनियर कलाकारों का काम देखना ची कि अगर नसीर भाई ने किया मताब बच्चे ने किया मितुन ने किया संजीव कुमार सहाब ने किया राज कपूर ने किया गुरुदत सहाब ने किया बलराज साहनी जी एक नाशल आक्टिंग के बहुत बड़ी स्कूल रहा है पुराने आक्टर है बलराज साहनी जी कोशिश करना चाहिए हम सब लोगों को रोज इकात फिल्म देखना चाहिए कर कलाकार हो इस विधा में हो जिस भी विधा में हो आप बारतेंडू में जो जो विधा के अंदर हैं संगीत में हैं तो वहाँ पर हैं डांस में वहाँ पर हैं क्लासिकल में वहाँ पर हैं लिख रहा हैं वहाँ पर हैं कथा लिख रहा हैं में आपको पढ़ाई बहुत ज़रूरी है ग्यान बहुत ज़रूरी है पढ़ने से बहुत विचार खुलते हैं बाते करिए जैसे नसीर भाई हमको बोलते देगी रवी बाते क्या करो अगर कुछ स्ट्रेंजर भी है जहाज में बैठा है या जहाँ बैठा है कुछ बाते करने से कुछ ने कुछ हर व्यक्तिया आपको सिखाता है कॉन्वर्जेशन ओन रहना चाहिए कलाकार का कॉन्वर्जेशन ब्रेन ब्रश अप इसको कहते है ब्रेन ब्रश अप होता रहता है अपने आपको आउन रखना है, आँखे खोल के चलना है और मेरी जिन्दगी में 600 फिल्मों में मैंने 600 डिफरिंट किरदार किये और मैं पूरे देश में मुझे प्यार मिल रहा है और मिलता रहेगा जब तक मैं चाहूंगा कि मुझे एक्टिंग करनी है, मुझे मिलता रहागा क्यो कि मेरे पास मेरे शरीर में इस वक्त एक हजार कडाकार रहते हैं एक हजार किड़दार बसते हैं, इस वक्त और वो इसलिए क्यों कि मैंने बहुत सारे लोगों को बहुत शापली आउब्सफ़ किया observation की शक्ती हमेशा on रखता हूँ मैं वो button on रहता है और मुझे पता चलता है और अगर को interesting face, body language मिल जाती है तो उसको अपने floppy में bishop unknowingly knowingly obeyed जाता है और जब वो किरदार मेरे सामने आता है तो मैं गलता हूँ कि अच्छा ये police वाले ऐसे था ये ऐसा था, ये आदमी है ये पिता ऐसा था, ये भाई ऐसा था, ये गुंडा ऐसा था जो जो किरदार में सोचता रहता था वो मेरे अपने आप सामने आ जाते थे और मैंने इसको perform किया और देश ने प्यार किया और मुझे फिर पूरा सम्मान मिला और फिर मुझे एक सुपरस्टार का तमका मिला, एक अपनी भुझपुरी इंडस्टी लगाई, महनत किया उस इंडस्टी पर आज एक लाख लोगों का परिवार चलता है, और ये बहुत बड़ी बात होते हैं कि कलाकार स्वार्थी नहीं हो सकता, कलाकार को सबका सोचना है, अगल वगल में सबका सोचते हैं एक इंडस्टी का सोचते हैं, लोगों का रोजगार सोचते हैं, अपनी भाशा के लिए लड़ना जानते हैं, पारलिमेंट में मैं आवाज भी उठाया भाजपुरी की कि इसको आठ्वियन सुची में ले जाओ कलाकारों की मैंने आवाज उठाया जो कि आज सक कभी पारलिमेंट में कलाकारों के मुद्दे को किसी ने उठाया नहीं था अब मैं चुक्कि सांसद बनाओ लेकिन मेरी पहचान कलाकार की और और रहेगी कलाकार सांसद हमेशा लिखा जाएगा सूपरस्टार सांसद हमेशा लिखा जाएगा आजीवन लिखा जाएगा तो हमको ऐसा लगता है कि कलाकारों की लड़ाई, कलाकारों की बातें कलाकारों की बहुत सारी परेशानिया नाटा कर रंगमंज की परेशानिया बहुत सारी हैं और उसको आवाज उठानी चाहिए मोधी जी हमारे प्रधान मंत्री जी ने उस बात को सुना भी हमने इनको चिठी भी दिखी मैं खुद मिला भी इस बात पर मैंने उनसे चर्चा भी की मुख्य मंत्री जी से भी मैंने चर्चा की कि गोरखपुर में यहां पर हम लोग यहां पर फिल्म स्टूडियो लगाया हैं, यहां रंगमंच को बढ़ावा दें, उन्होंने यहां पर रंगमंच के लिए कुछ प्लेटफर्म के लिए पैसे भी दिये, वहां के स्ट्रक्चर पर काम चल रहा है, काल पर सो जा कि हम चेक करेंगे उसको भी, क कितना काम बढ़ा है और कबसे वहां पर हम लोग पहला नाटक कर सकते हैं, तो यह सब चीजे हैं और यही होना चाहिए, सर अभी जब लोगों को पता चला है कि रवी किशन जी आ रहे हैं इस सेशन में, तो उनका एक प्रशन है, रंगमंच में अमोमन हम अलग-अलग भाश अधिन जी आप लिए तो यहां पर शुपर स्टार्डम से कभी कभी मैं बोर हो जाता था कि आना है, डांस करना है, विलन को मारना है, रोना है, माबाप की कहानी है, मैं फिर बोर होने लगा, मैं अब लगा, यार, एक ही टाइप की चीजे कर रहा हूँ, मैं अपने आपको करना चाहता था, कि मेरे अंदर कितनी शक्ती है, मैं ट्राइ करता हूँ, कि मेरी अक्टिंग अगर बिहार, यूपी, नॉर्थ में पसंद की जा रही है, तो साउथ में भी करनी है, जब मुझे वहाँ पे साउथ में मौका मिला, और मैंने पहली फिल्म की रेज गुरम, अल चुकि पैसे भी अच्छे देने लगे ट्रीटमेंट बे, और रोल बड़ा अलग अलग देते थे मुझे, और अभी भी देते हैं, हमेशा मुझे हर महिने एक-दो साउथ की फिल्म का उफर आता है, शायरा रड्डी में भी आपने किया है, तो हमको दो-तीन सो करोड, मुझे यहां पर मेरा क्रेज है, तो बहुत से ही मना आता था कि मुझे शक्ती दो कि मैं वहां पर भी मैंटनेस क्रियेट कर दूँ मेरा, और मुझे आए माँ शिवा रेड़ी या मद्दाला शिवा रेड़ी के नाम से जानने लगे अब वहाँ एक मेरी बहुत बड़ा एक बहुत बड़ी पहचान होगी जितना मुझे यहाँ पे लोग घेड़ते हैं मेरे फैंस अतने फैंस मुझे अंधरापरदेश में भी घेड़ते हैं करनाटा गामे में भी घेड़ते हैं तमिलनाडू में भी तो एक बहुत बड़ा मेरा वहाँ थॉट यही था कि मुझे हर भाशा की फिल्म करनी तो मैंने तमिल की तेलगू की कनाडा की अमले आलम किया गुजराती फिल्म कर रहा हूँ, दो फिल्म हो गई, माराथी फिल्म की मैंने, पंजाबी की, वेब सीरीज किया, रियालिटी शोज किये, तो मुझे लगता है, मैं अपने आपको टेस्ट करता रहता था कि, यहां देखते हैं मैं कैसे कर पाऊँगा, वेब सीरीज करूँगा तो कैसे, रियालिबिक बॉस में जाऊँगा, तो कैसे करूँगा, एक अपने आपको चेक करते रहना चाहिए हर जगा पे, कि हीरो का इमेज है, तो विल्म में भी मैं उतनी पाऊफुल वे इमेज अपनी बनाऊँगा, तो लोगों को मैं हीरो अच्छा लग रहा था, विल कलाकार मुझे, क्यों हमेशे एक रस्लिसनस रहती है, कलाकार के अंदर एक विचलित रहता हूँ, हमेशे अभी भी है, अभी मैंने लुक रखाया यह दाड़ी मुझे, कॉरिंटाइम के दोराने बढ़ गया, साथ सतर दिन, अभी इसमें मैं दो तीन फिल्म में करूँगा, यही नौर्थ में, गोरकपुर में आसपास में करूँगा शूटिंग, इस लुक में भी मैं कुछ जनता को इंटरेन करूँगा, अपनी सेवा भी कर रहा हूँ, लेकिन अपनी कलाक को छोड़ूँगा ने, कलाक तो मैं भले साल में एक-दो फिल्म करूँ, लेकिन वो यही अदेब दुनिया तोहरे प्यार में इनको कांस में प्रीमियर किया गया, कांफेस्टिवल गया, तो यह सर यह यात्रा की जिस भाशा को लगभग लग रहा था कि इंडस्ट्री खतम सी हो रही है, उसमें आपका इनिशियेटिव और वो कांस में प्रीमियर होना, वो बगल में अच्छे थे, फिर मुझे अज़ा लगता है कि इस फिल्म में महनत किया जाए और इसको कहीं पहुचा आ जाए, और भगवान फिर साथ देते हैं जब आप पूरी एनरजी एक साथ, सारे पॉजिटिव लोग मिल जाते हैं, तो आप बहुत सारी चीज़ों को आप इंपॉसिबल को पॉसिबल कर देते हैं, आपकी टीम होना बहुत ज़रूरी है, मैं भागिशाली रहा कि मेरे साथ भी लोग जुनूनी थे, जो नहीं थे, उनको भी जुनूनी बना दिया, मेरे पास सबसे बड़ा हतियार है जुनून, मेरे पास जुनून है, उसी के बल प मेरे नाम के साथ जो भी है, मेरी हिस्ट्री है, जो एक इतिहास है मेरे नाम का, उसके पीछे बहुत सारा जुनून है, पैशन है, सच्चाई है, मेरी मानदारी है, अपने काम के प्रती, दिन रात की सैसेवा है, मेरे शरीर में बहुत सारे अक्सिडेंट, मेरे सारे शरीर की हड़ियां तूटी भी हैं, मैं बहुत बार मेरे पर गाड़ी गिर गई, ट्रक ने उड़ा दिया मझे, जीप के नीचे में कुछला गया, हाँ, हाँ, बहुत, मैं 6-7 बार मुर्टी मौत के मुझसे बाहर हैं, सर ये रंकरमी साथी ये जानना चाहते हैं कि आप इतने सारे काम करते हैं, time management कैसे करते हैं, सर आपने cinema भी किया, आपने TV सीरियल्स भी किये, आपने host भी किया, आप Big Boss में भी गए, आप politics भी कर रहे हैं, इतने सारी चीजें सर कैसे manage करते हैं, time management के बारे मैं आप लीज कुछ पूजा पाएगा। पूरी बोलता हूँ, बहुत सरी भाशाइं जानता हूँ, और भाशा जो नहीं भी बोल पाता हूँ, समझता सब भाशाओं को, फ्रेंच अभी पढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ, फार्सी पढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ, कुछ-कुछ शब्दों को उठा रहा हूँ, निर इंतर ओन रखना है नहीं तो क्या उस वो शान्त होने लगता है तो आपको अपने आपको जिवित रखना है अपने सारे इंस्टुमेंट शरीर के जो जो हैं उसको आपको हमेशा अलाइव रखना है तो आपको स्वैम को बहुत सारे एनरजीज देना होगा स्वैम भू बनना पड़ता है, स्वैम को जलाना पड़ता है आपको, आपको कोई जलाएगा नहीं, ना बगल का कलाकार, ना कोई दोस्त, ना साथी, ना परिवार, आपको स्वैम को जलाना होगा, और स्वैम भू बनना होगा, तो ही आप एक नाम करेंगे, और यही सोच के करना है कि, जिस दिन आपके जिस दिन आपने सोच लिया कि मेरी जिस दिन मृत्ती होगी और उस दिन देश या बगल मेरा जिला या मेरा नेबर या मेरी लेन या गली जहां रहता हूँ या मेरा महला नहीं जाना तो फिर बहुत बेकार हो जाता है आपके मृत जिस दिन आपने सोच लिया कि मेरी मृत ही हो गई और लोग जान गए कि अज मेरी मृत हो गई तो आपका धरती पे आना सार्थाक होता। वो जन्वानी की लड़ाई हर कलाकार को करनी कि ऐसा कुछ बने कि मेरे बारे में लिखा जाए कि आज ये नहीं रहे। सर आप जब भी लखनों आते हैं भारतिन दुनाटे कादमी जरूर आते हैं अपना समय देते हैं एक नई पीड़ी जो तयार हो रही है सर अभी निताओं की उनको लगातार आपका समर्थन मिलता है आपकी जो यात्रा रही है वो आप साजा करते हैं उनसे जो नई खेप निकल करिए रंगमंच करिए सारे मुंबई वाले तो अभी लखना हुआ रहे हैं आप लोग मुंबई जाने का सपना छोड़ दे मुंबई में 10 लाख स्ट्रगलर हैं बहुत खर्चा होता है रेंट किराया मुंबई बहुत महेंगा शेहर है और विश्व के महेंगे के शेहरों मे मुंबई का बहुत बड़ा नाम है तो वो बड़ा नैसेसरी परिवार को भी आप टॉचर करोगे कोशिश करो कि यहां रहो अपने आपको इतना इधर मांच दो कि सारे लोग आपको आके लेके जाएं आप वहां न जाएं तो मैं तो राय दूँगा कि आप जहां हैं आप पे ही भारते इंडू इतना अच्छा मंच है इतनी अच्छी च्छत मिली है आप लोग इतने भागिशाली हैं अगर आप उससे जुड़ गया है आपको वहां एड्मिशन मिल गया है तो आप अपने आपको जोंक के वहीं तराश हैं लेकिन रोज रात को पढ़ाई करें सबस्ती जम पढ़ो अगर दोस्त के साथ भी बैटे हो तो सिनमा की बात करो कलाकारों की बात करो रगमंच की बात करो टाइम वेस्ट मत करो कसरत करो exercise करो शरीड पे ध्यान दो योग करो अक्रुबाइट्स करो डान्स करो वह यह विदा में बहुत सारे गुणे है हर जगा पर अपने आपको ट्रेंड करो फाल्तूगिरी नहीं करना कि दोस्तियारी भटकर है वह फाल्तेस और स्टूपिडिटी है सब नहीं करना सर आपके एक वर्ष के छोटे से कारिकाल में आपने संसद में इतने सारे प्रश्ण सर कलाकारों के लिए उठाए हैं हम अमीद करें सर बहुत जल्दी हब बनने वाला है गोरगपूर उत्तर प्रदेश लखनो जी बहुत जल्दी होगा और मैं भारते इंडू के सभी कलाकारों को प्रणाम करता हूं हरार महादेव आप लोग बहुत आगे बढ़ें और ये इंटिव्यू मैं जल्दी देता नहीं अपने बारे में बताता नहीं लेकिन भारते इंडू ये चुके छात रहें और सब कुछ अच्छा होगा आप लोग बहुत बढ़ियां से आगे बढ़ें अपने प्रदेश का नाम करें आप लोग उत्रप्रदेश का मुख्यमंतरी का नाम होगा हमारा नाम होगा अगर आप लोग बढ़ते हैं कि देखो आपके उत्तर प्रदेश के कलाकार हैं तो मैं चाहूँगा कि आप सब लोग छोटे मृध्यमवर्दी परिवार से होंगे आफिस के माबाबाब के आफिस में सरकारी काम करते होंगे जो भी है आप लोग छोटे बड़े जैसे भी है अपने समय का वेस्ट ना करें माबाब के पैसे का वेस्ट ना करें अपनी जिंदगी को बहुत इंपोर्टन दें जरूरी नहीं कि हर अभी तो आप देखने नवाज दिन छोटे से ही है राजपाल छोटे से ही है इतना नाम कर दिये तो कोई मेरे भी मैं भी कोई Greek God नहीं हूँ मैं भी ordinary सा दिखने वाला आदमी हूँ लेकिन मुझे पुरा विश्व जानता है तो ऐसा एक लुक्स भी मैटर नहीं करता फिटनेस जरूरी है ब्रेन में पॉजिटिविटी बस जरूरी है कलाकार के लिए स्वेम पे विश्वास अपना एक स्वाभिमान जरूरी है अभी हम कहते हैं कि वो जिन्दगी जंडबा फिर भी घंडबा इसी लिए बोले थे कि जिसके मतलब पैसे कुछ नहीं है लेकिन अपने आपका एक आटिटीट आउन रखी है अपना आटिटीट आउन रखीगा और आप लोग बहुत आगे बढ़ेंगे भारते इंदुनाइटी आकादमी के निदेशक शिरमेश चन गुपता जी के इस आमंतर को स्विकार करके आपने रंग समागम कारिक्रम की गरिमा बढ़ाई है बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू सो मच सर रंग समागम में अपना बहुत मूली समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू थैंक